हैं ये हम कुसमी ब्लॉक, ये भी है उड़ीसा का एक गांव। तो पिछले बार हम एक दूसरे गांव पे गए थे। यहाँ पर हम ये फ्लावर का जो है, फ्लावर का खेती के बारे में हम आज देख देखेंगे। तो ये उड़ीसा का कुसमी ब्लॉक मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट का है। तो हम आज कुछ आपको नया दिखाने के लिए यहाँ पर लाए हैं, आए हैं। तो ये है फ्लावर का खेती। तो आज हम ये खेती का कैसे फ़ायदा हो रहा है, ये फ्लावर कैसे किया है, खेती कहाँ से लाया है, इसके बारे में हम फार्मर्स के साथ आपको बात कराएंगे। तो ये जो खेती है फ्लावर्स का, हम ये देख रहे हैं, ये जो वैरायटी वैरायटी कलर का भी है, दूसरा दूसरा कलर का जो फ्लावर है। तो ये यहाँ से लेके कैसे बेचते हैं और कहाँ से लाए हैं, ये डिटेल्स हम जाएंगे फार्मर्स के पास। और इस फार्मर्स का जो कुछ है वो उसके बारे में भी हम उस, उनका साथ बात करेंगे। तो थोड़ा आप ये फ्लावर्स को दिखाइए कैमरा में भी कैसे है। तो अच्छा अच्छा ही ये खेती हुआ है, ये इसका नज़ारा भी बहुत अच्छा दिख रहा है। तो ठीक है, आगे फिर हम देखेंगे आगे का जो खेती है। और ये वेजिटेबल्स का भी खेती करते हैं, तो इन इनके बारे में डिटेल्स आज पता करेंगे। ठीक है, अभी हम पूछेंगे फार्मर्स को तो ये कैसे खेती किया है। ଟିକେ ଆପଣଙ୍କର ନାଁଟା କହିବେ?
ନମସ୍କାର, ମୋ ନାଁ ହେଉଛି ରଘୁନାଥ ହେମ୍ବ୍ରମ।
ଗାଁ, ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ଟିକେ ଗାଁ ଆଡ୍ରେସଟା ଦିଅନ୍ତୁ।
ଆମ ଗାଁ ହେଉଛି କାଠବାରିଆ, ବଡ଼ ହାତନାବେଡ଼ା ଜିପି।
अच्छा, ये मैं तो बोल चुका हूँ, ये हमारा डिस्ट्रिक्ट है मयूरभंज और उड़ीसा का। तो ये बोल रहे हैं उनका ब्लॉक है कुसमी ब्लॉक और काटवारिया गांव, और उनका नाम है रघुनाथ हेम्ब्रम। तो इनको हम फिर पूछेंगे तो ये कहाँ से लाए थे, ये ଏଇଟା କେଉଁଠୁ ଆଣିଥିଲେ ଆପଣ ଫୁଲ?
ଏଇଟା ମୁଁ ଆଣିଥିଲି ହର୍ଟିକଲଚରରୁ।
ଆଚ୍ଛା, ହର୍ଟିକଲଚରରୁ ଆପଣ ଆଣିଥିଲେ।
ଆଜ୍ଞା।
ତ ଏବେ ଫୁଲ ତ ବିକିବା ସମୟ ଆସିଗଲାଣି, ବିକ୍ରି ଆରମ୍ଭ ହେଲାଣି?
ହଁ, ଏଇ ଲୋକାଲ ହାଟ ଗୁଡ଼ାରେ, ଗାଁ ଗୁଡ଼ାରେ ବିକ୍ରି କରୁଛି।
ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା, ଆପଣ ଆଗରୁ କେବେ ଫୁଲ ଚାଷ କରିଥିଲେ?
ନାଇଁ, କରିନି, ପନିପରିବା କରୁଥିଲି।
ଆଚ୍ଛା अच्छा, ये बोल रहे हैं ये पहले फ्लावर्स का खेती नहीं किए हैं, इस साल पहली बार ही किए हैं। तो अगले आग, अगले बार जो किए थे तो ये वेजिटेबल किए थे, तो अभी भी वेजिटेबल है, लेकिन उसको साथ ये ट्रायल बेसिस में ये कर रहे हैं फ्लावर्स का खेती। ठीक है, तो आगे फिर इनका हम दिखेंगे जो खेती है दूसरा जो है, तो फ्लावर्स का खेती तो हम दिखे। अभी हम आपको दिखा रहे हैं ये करेला का खेती। तो ये यहाँ पर जो नेट सिस्टम का खेती हुआ है, तो बहुत अच्छा ही है। नेट का नीचे भी हम घुस गए हैं। तो ये देखिए खेती कैसे हुआ है, और इसमें एक फ़ायदा है, तो आपका जो करेला नीचे रह के जो दाग हो जाता है और उसको सड़ भी जाता है, तो ये प्रॉब्लम ये नेट सिस्टम में नहीं होता है। तो ये देखिए, और इसका डिस्टेंस मैं दिखाऊंगा, इसका डिस्टेंस, लाइन का डिस्टेंस, डिस्टेंस मेंटेन करना ज़रूरी होता है।
ये है डिस्टेंस मिनिमम ये एक मीटर डिस्टेंस लिए हैं एक लाइन से दूसरे लाइन। तो ये करेला का देखिए, इसका करेला का हमें दिखा रहा हूँ कैसे लाइन से ये लोग नेट से लगाए हैं। और यही करेला का यही जो टेक्निक है, इसी से ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। वो जो डैमेज का जो रहता है वो उसका पार्ट थोड़ा इसमें कम रहता है। तो हम अभी ये जो फार्मर्स है हमारा रघुनाथ जी, उनको मैं पूछूंगा, अच्छा ये जो एठी केते खर्च होइछि ए कलरारे?
ଏଠି ପାଞ୍ଚ ହଜାର ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଛି।
अच्छा पाँच हजार। तो एठी केते लाभ हबो बोली भाबुछ?
ଏଠି ମିନିମମ୍
जो टिके आवाज रखो।
ଚାଳିଶ ହଜାର ପାଖାପାଖି। ଚାଳିଶ ହଜାର ପାଖାପାଖି।
अच्छा अच्छा केते खर्च होइछि?
ହଁ ପାଞ୍ଚ ହଜାର।
पाँच हजार। तो ये बोल रहे हैं फाइव थाउजेंड यहाँ पर खर्चा हुआ है और ये सोच रहे हैं चालीस हज़ार के आसपास इनका कमाई होगा। तो ठीक है, तो ये भी प्रॉफिट अच्छा देता है। और अभी का तो डिमांड ये जो समर का टाइम रहता है, इस टाइम टाइम में इसका डिमांड भी बहुत ज़्यादा ही रहता है मार्केट में भी। तो अभी मैं पूछूंगा फार्मर्स को, तो यहाँ पर खाद क्या क्या देते हैं और कैसे कि खाद का क्या टेक्निक है उसके बारे में हम थोड़ा पता करेंगे इनसे। तो ठीक है, एठी सार कौन सब दिया है?
ସାର ଡିଏପି ପଟାସ ୟୁରିଆ।
अच्छा, केते किलो भितर देइछ सब?
ଟୋଟାଲ ପଚାଶ କେଜି ଦିଆହେଇଛି ମିଶିକି।
अच्छा, तो ये बोल रहे हैं पचास के जी के आसपास दिए हैं डीएपी यूरिया और पोटास मिला के। तो मैं थोड़ा एडवाइस करता हूँ इनको भी, तो थोड़ा खाद खत जो रहता रहता है हम लोग का जो ऑर्गेनिक का खत, ये भी वो भी दिए हैं। तो এটা गोबर दिया है?
ହଁ ଦିଆହେଇଛି।
अच्छा, ये बोल रहे हैं दिए हैं। तो उससे थोड़ा क्या होता है ना, हम लोग का बॉडी का जो रहता है डैमेज का खा खाने से उस वो कम रहता है। तो ये हमारा जो ये सिमलीपाल का इलाका है, यहाँ पर मिट्टी का थोड़ा जान अभी भी है, इसलिए कम खाद से भी ये लोग जो खत देते हैं उससे हो जाता है। करेला का नज़ारा मैं थोड़ा दिखा रहा हूँ। तो आगे फिर हम देखेंगे और कुछ है आगे, वो जो उनको उनका पास हम जाएंगे, वो जो खेती हुआ है फिर वहाँ पर देखेंगे।